Hello everyone, तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कि steel authority of India limited Bokaro steel plant की ओर से दोस्तों यहाँ पर एक नोटिफिकेशन निकाला गया है, जो कि दोस्तों यहाँ पर आप डेट देख सकते हो 27 अक्टूबर 2023 को इनकी ओर से एक नोटिफिकेशन निकाल निकाला गया है, जिसमें इन्होंने कुछ वैकेंसी निकाली गई है इनकी ओर से। दोस्तों एडवर्टाइज एडवर्टाइजमेंट का नंबर आप यहाँ पर देख सकते हो। और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर फिर इन्होंने कंपनी के बारे में लिखा है कि भाई जो कंपनी है, सेल कंपनी जो है, ये एक महारत्ना कंपनी है और लीडिंग स्टील मेकिंग कंपनी है इंडिया के अंदर, जिसका टर्नओवर जो है वो एक लाख करोड़ से भी ऊपर का है। इसके बारे में तो दोस्तों यहाँ पर डिटेल लिखी गई है। और नीचे आप यहाँ पर देख लीजिए, जो सेल कंपनी का bokaro steel plant है दोस्तों, ये इनवाइट करता है ऑनलाइन एप्लीकेशंस के लिए from energetic, result oriented, promising and talented youth. Energetic जो होंगे, रिजल्ट ओरिएंटेड होंगे, प्रॉमिसिंग होंगे और टैलेंटेड यूथ जो हैं, इनको bokaro steel plant जो है वो इनवाइट करता है कि आप ऑनलाइन एप्लीकेशंस जो हैं वो सबमिट कर सकते हैं bokaro steel plant के लिए। ठीक है दोस्तों, अब नीचे देख लीजिए यहाँ पर attendant cum technician trainee grade S one की यहाँ पर वैकेंसी जो है वो इनकी ओर से निकाली गई है दोस्तों bokaro steel plant की ओर से। 85 टोटल यहाँ पर वैकेंसी निकल कर आई है इनकी ओर से, जिसमें उन्होंने अनरिजर्व के लिए 35 वैकेंसी रखी है, एससी के लिए 10 वैकेंसी, एसटी के लिए 22 वैकेंसी, ओबीसी के लिए 10 वैकेंसी है, ईडब्ल्यूएस वालों के लिए 8 वैकेंसी हैं। ठीक है दोस्तों, तो आप देख लीजिए यहाँ पर कि आपकी जो भी कैटेगरी है, आप अपनी कैटेगरी के हिसाब से यहाँ पर चेक कर लीजिएगा कि आपकी कैटेगरी में कितनी क्या वैकेंसी जो है वो रखी गई हैं। थोड़ा सा हम नीचे स्क्रॉल करते हैं दोस्तों, यहाँ पर ये जो वैकेंसी इनकी ओर से निकल कर आई है, इसके लिए देख सकते हो दोस्तों अटेंडेंट कम टेक्नीशियन ट्रेनी की ये वैकेंसी रहने वाली है। 28 इयर्स तक आपकी एज अगर है तो दोस्तों आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। आपने 10th पास किया होना चाहिए और साथ ही साथ दोस्तों एक साल की अप्रेंटिस भी आपने की होनी चाहिए, तभी जाकर आप यहाँ पर इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों एज में आपको यहाँ पर रिलैक्सेशन भी देखने को मिल जाएगा, यानी आपको फर्दर यहाँ पर एज में छूट जो है वो मिल जाती है दोस्तों अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो वो आप यहाँ पर चेक कर लीजिएगा। इसके अलावा यहाँ पर मेडिकल स्टैंडर्ड में आप देख सकते हो कि आपकी हाइट जो है वो क्या होनी चाहिए। अगर आप मेल हैं तो 155 सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए, वेट आपका 45 केजी होना चाहिए, चेस्ट मेजरमेंट आप यहाँ पर देख सकते हो। इस तरीके से यहाँ पर फीमेल का, फीमेल के बारे में भी बताया गया है।
इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आप देख लीजिए ट्रेनिंग एंड प्रोबेशन, यानी ये जो पोस्ट है दोस्तों अटेंडेंट कम टेक्नीशियन की ये जो पोस्ट इनकी ओर से निकल कर आई है, इसके लिए सबसे पहले एक साल के लिए आपको प्रोबेशन पीरियड पर रखे, रखा जाएगा। जब आपका एक साल का प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट हो जाएगा, on successful completion of training period, जब आपका ट्रेनिंग पीरियड कंप्लीट हो जाएगा दोस्तों, फिर आपको they shall be regularise in their initial grade at the minimum basic pay of their respective grades. यहाँ पर क्या लिखा गया है दोस्तों कि जो भी सिलेक्टेड कैंडिडेट्स होंगे फॉर this post, इन पोस्टों के लिए जो भी सिलेक्टेड कैंडिडेट्स होंगे उनको प्लेस किया जाएगा ट्रेनिंग पर for a period of two years. दो, दो साल तक आपको ट्रेनिंग पीरियड पर रखा जाएगा, जिसमें से वन ईयर जो है वो प्रोबेशन का रहने वाला है। ठीक है, तो ये यहाँ पर बताया गया। इसके अलावा सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, तो इसके लिए आपको सीबीटी लिया जाएगा, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट लिया जाएगा, जिसके बारे में डिटेल जो होगी दोस्तों वो एडमिट कार्ड के जरिए आपको मिल जाएगी, यानी कौन सी प्लेस, कौन सी जगह पर आपका ये सीबीटी कंडक्ट कराया जाएगा, कौन सी डेट रहेगी और कौन सा डे रहेगा दोस्तों, ये सारी डिटेल्स वगैरह जो भी होंगी वो एडमिट कार्ड पे आपको डिटेल जो है वो मिल जाएगी। तो वो यहाँ पर इन्होंने यहाँ पर डिटेल जो है वो लिखी है इसके बारे में, तो आप यहाँ पर खुद से भी रीड आउट कर सकते हो। अगर मैं स्टेप बाय स्टेप आपको यहाँ पर दोस्तों बताने बैठ गया हूँ तो ये बहुत लंबी वीडियो बन जाएगी, इसलिए मैं आपको शॉर्ट शॉर्ट में बता रहा हूँ। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आप देख लीजिए कि किसी भी इंफॉर्मेशन के लिए, any information regarding computer based examination और स्किल टेस्ट, कंप्यूटर बेस्ड और स्किल टेस्ट के रिगार्डिंग में किसी भी इंफॉर्मेशन के लिए आप इनकी वेबसाइट, जो सेल की वेबसाइट है W W W dot sail dot co dot in या फिर W W W dot sail careers dot com पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। फिर यहाँ पर दोस्तों आप सैलरी के बारे में देख सकते हो कि कितनी क्या आपको सैलरी यहाँ पर मिलने वाली है, इसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। और बात करें दोस्तों यहाँ पर अटेंडेंट कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग की पोस्ट के लिए कि यहाँ पर आपको फीस क्या, कितनी क्या पे करनी है। अगर आप यहाँ पर इंटरेस्टेड होंगे अप्लाई करने के लिए तो देख सकते हो application fees plus processing fees general EWS और ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए तीन सौ रुपये लगने वाली है। और अगर आप एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी, डिपार्टमेंटल या ईएसएम कैंडिडेट्स हैं तो आपको यहाँ पर प्रोसेसिंग फीस हंड्रेड रुपीज़ जो है वो ओनली लगने वाला है। ठीक है, और ये जो फीस है दोस्तों ये आपको ऑनलाइन मोड से ही पे करनी है। इसके बारे में यहाँ पर मोड्स भी बताए गए हैं, तो वो आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। दोस्तों how to apply, अब यहाँ पर लिखा गया है कि किस तरीके से आप ये जो इन, इनकी ओर से वैकेंसी सेल कंपनी के जो सेल कंपनी की ओर से ये जो वैकेंसीज निकल कर आई हैं, इसके लिए आप किस तरीके से अप्लाई करोगे? तो एलिजिबल और इंटरेस्टेड कैंडिडेट जो भी होंगे उनको ऑनलाइन ही अप्लाई करना है सेल की वेबसाइट के ऊपर जाकर, ठीक है। इसके अलावा कोई और अदर मोड्स नहीं है दोस्तों अप्लाई करने का, तो आप सेल की वेबसाइट के ऊपर ही जाओगे, जो मैंने अभी ऊपर चलकर आपको वेबसाइट बताई है दोस्तों, उसी वेबसाइट पर आप जाओगे और यहाँ पर ऑनलाइन मोड से अप्लाई कर लोगे, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हो ऑनलाइन पेमेंट जो है वो आप नेट बैंकिंग से कर सकते हो, क्रेडिट कार्ड से भी कर सकते हो, एटीएम कम डेबिट कार्ड से भी आप यहाँ पर पे कर सकते हैं। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हैं, कुछ और इम्पोर्टेंट देख लेते हैं। देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर जो आपको एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा CBT attendant cum technician trainee की पोस्ट के लिए, इसके लिए आपको 90 मिनट्स दिए जाएंगे, जिसमें से जनरल नॉलेज से आपको क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, लॉजिकल रीजनिंग से आपको क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, क्वांटिटी एप्टीट्यूड से आपको क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ठीक है। तो ये यहाँ पर कुछ मतलब बताया गया है कि कौन-कौन से एरिया से आपको ये क्वेश्चंस जो हैं ये पूछे जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों जो क्वेश्चंस होंगे ये आपको बाईलिंगुअल वर्जन में रहेंगे, यानी कि दोस्तों इंग्लिश और हिंदी किसी में भी आप देना चाहें आप यहाँ पर पेपर को कर सकते हैं। All questions of, all questions of a section will carry equal marks, सभी सेक्शंस के जो क्वेश्चंस होंगे वो इक्वल मार्क्स के रहेंगे। पेनल्टी फॉर रॉन्ग आंसर, मतलब यहाँ पर अगर आप किसी भी क्वेश्चन का गलत आंसर अगर आप दोस्तों देते हो तो आपको यहाँ पर पेनल्टी जो है वन बाई फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग रहेगी, है ना। वन बाई फोर्थ की यहाँ पर जो है आपको नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी। अगर आप किसी भी क्वेश्चन का गलत आंसर देते हो तो वन बाई फोर्थ की आपको यहाँ पर मार्क्स जो है वो डिडक्ट किए जाएंगे। थोड़ा सा हम नीचे स्क्रॉल करते हैं, कुछ और इंपॉर्टेंट देख लेते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो स्टार्टिंग डेट रहेगी दोस्तों एप्लीकेशन सबमिट करने की, तो वो यहाँ पर वेबसाइट पर आप जाकर, इनकी वेबसाइट पर जाकर आप 4 नवंबर 2023 से जो यहाँ पर डेट है वो स्टार्ट हो चुकी है और क्लोजिंग डेट जो है दोस्तों वो यहाँ पर 25/11 यानी दोस्तों 25 नवंबर 2023 तक आप ऑनलाइन मोड से एप्लीकेशन को सबमिट कर सकते हैं। और जो दोस्तों यहाँ पर डाउनलोड करने की डेट रहेगी, एडमिट कार्ड जो कॉल लेटर होता है दोस्तों उसको डाउनलोड करने की जो डेट रहेगी वो अलग से, मतलब जो दोस्तों एडमिट कार्ड रहता है या फिर कॉल लेटर कह लीजिए, उसको आप डाउनलोड करोगे ताकि आप कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम दे सको, है ना। तो इसके लिए जो डेट है दोस्तों डाउनलोड करने की ये अलग से सेपरेटली आपको कम्युनिकेट करेंगे, तो इसके लिए आपको इनकी वेबसाइट के ऊपर चेक करते रहना पड़ेगा, रेगु-, रेगुलर चेक करते रहना पड़ेगा। और जो टेंटेटिव डेट रिटन टेस्ट की होगी इसके बारे में और डाउनलोड करने के, एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के बारे में ये अलग से आपको कम्युनिकेट करेंगे, अलग से ये बता देंगे। इनकी वेबसाइट के थ्रू आपको सारी चीज़ें दोस्तों पता लग जाएंगी, तो इसलिए आप यहाँ पर इनकी वेबसाइट पर चेक करते रहिएगा, ठीक है दोस्तों। तो मैं होप करता हूँ दोस्तों कि आपको सारी चीज़ें जो हैं वो क्लियर हो चुकी होंगी। So thank you very much.